बोलो जयकारा बोल मेरे शिर्गुरु महराज की जय तेंक यू वेरी मच हम सनेक्ट कनेक्ट कर रहे हैं जैसे भी करके चलता है इसको एक्सेप्ट करते हैं रेट जो लोग मेरे वाज क्ली 553 अवाज आ रही है बता दो भ app जो चल। चलो स्टार्ट करते हैं कहा है चेहले बहुत जड़ी तो क्या करों इसको डिलीट कर दो नई option, मेरे पास कोई तरीका नहीं है इसको option करने का चलिए हम शुरू करते हैं, ये यूट्यूब पर live है, आप उसमें से कुछ अगर connect हो सकते हैं, तो please इसको यहां पर connect हो जाएं जो भी है, अभी जैसा भी है, इसको connect करते हैं, आप लोग भी शेड़ खानी मत करें, आप कोई भी personal message मत लिखा करें, प्लीज, सभी से निवेदाने, अगरबर मत क्या करें, इतना समय नहीं होता, और वक्ति यह से personal बात ना करें, चलिए, शुरू करते हैं, बोलो जयकारा, ब मेरे शीर गुरु महराज की जाए, शीर सद्गुर देव भगवान की जाए, यह YouTube पर लाइव है, जिसको भी जॉइन करने का हो, तो आप यहां पर जॉइन कर सकते हैं, रैट, शीर कृष्ण जनमाष्टमी की सभी को बहुत-बहुत हार्तिक शुप काम नाए, मैं निवेद करता हूं कि इसी प्रकार भगवान कृष्ण की कृपा हम सब पर बरस्ती रहे, आए, कनेक्ट करते हैं, बगवान कृष्ण के उन गुणों के साथ, जो उनको कृष्ण को, कृष्ण भगवान जी को कृष्ण बनाते हैं, तो जन्माष्ण में कि सभी को हार्दिक शुप काम नाए, जन्माष्ण में की सभी को हार्दिक शुप काम नाए, आए, थोड़ा समझते हैं, बगवान Шरी क्रिश्ण की पवित्र त्योहार को, क्या अर्थ है, जो लोग इस पे आ सकते हैं, सभी से निवेधन है, वीडियो इस पे आ जाएं, यूट्यूब पर सभी को option दिया गया, तो श्री कृष्ण जनमाश्टमी का अर्थ क्या है, हम अपने तरीके से अपने शब्दों में समझेंगे, भगवाई श्री कृष्ण की महिमा में, जब जो हमारे ग भगवाई श्री कृष्ण को, हम नमशकार करते हैं, जो इस जगत की उत्पत्ति, स्थिती और विनाश के हेतु हैं, तो तीनो तरह के ताप होते हैं, अध्यात्मिक, आधि देविक और आधि बहुदिक, इन तीनो तरह के तापों का नाश करने वाले जो हैं, वो श्री करते हैं, कृष्ण शब्द का अर्थ क्या है? तो हमारे शास्त्रों में लिखाया है कर्षिती आकर्षिती इदे कृष्ण, जो आकर्षित करता है वो कृष्ण, आकर्षित करता है वो कृष्ण, धन, सत्त, पद, आधि किसी को भी आकर्षित नहीं करते हैं, बल्कि उसे तरित हुए, हमें जो है, हम हमेशा जो समझने का प्रयाद, हमारे साथ एक दिक्कत क्या है कि हम किसी को भगवान का दर्जा देकर उन्हें अपने से अलग कर देते हैं, हमें खुद को भगवान हम कह नहीं सकते, कहेंगे तो हमें एगोिस्टिक लगता है, मैं कहूं कि मैं भग लोग और समझना शुरू कर देते हैं, भगवान की जगा ओशो ने बड़ी सुन्दर व्याख्या दिया, ओशो ने कहा भगवान का वर्ड यूज ना करके कहो भगवत्ता है, मतलब भगवत्ता है, हर एक के अंदर भगवत्ता मौजूद है, अगर हम अपने भीतर टटोलते हैं, सभी के अंदर बीज रूप में वही गुण मौजूद हैं, जो सचदानन्द रूप भगवान कृष्ण में हैं, यही सचदानन्द रूप प्रभू परमात्मा जो है, वो अलग लग रूपों में हमारे सामने आते हैं, ऐसे भगवान कृष्ण के उस्तत्व रूप को नमशकार है, जो लोग यूट्यूब पर हैं, जा सकते हैं, यहां से मूग कर जाएं, तकि वहां पर बिल्कुल ही लोग नहीं है, हमने तो बहुत पहले मैसेज बेजा था, चाहिद वो लोग नहीं देख पा रहे हैं, सभी से निवेदन हैं, जड़ा वहां पर भी थोड़ा सा रोनक लगा लें, जो लोग यूट्यूब पर हैं, वीडियो को लाइक कर दें, ऑप्शन नहीं है, साउंड आ रही है, नहीं आ रही है आवाज, अर ये अबल टू हियर, मेरे आवाज आ रही है, यह जो यूट्यूब वाले हैं, सुन पा रहे हैं, आप सभी को सुनाई द जी के उस परम तत्व की, तो श्री कृष्ण ची का जो हम नाम, जो हम बात करें, तो जो सब को अकरशित करें, अगर आप किसी भी वेक्ति को देखो, वो दूसरों को अकरशित करने पर ही तुला हुआ है, किसी भी वेक्ति को देखो, अकरशित करने पर ही तुला हुआ है, ह के ध्यान का केंद्र बन जाएं आया ना हमारे जो psychology में टम चलती है attention seeking syndrome जिस बच्चे पर कोई ध्यान न दे तो वो कुछ ऐसी हरकतें करता है जिससे लोग उसकी तरफ देखें मतलब वो चाहता है कि लोग उसकी तरफ देखें attention दें उसको attention दें और अगर आप पर कोई attention न दे तो आपको ऐसा लगता है कि आपको ignore कर दिया गया और कोई भी वेक्ति ignore नहीं होना चाहता वो सबके ध्यान का केंद्र बनना चाहता है अब हमारे अंदर ऐसा क्या हो जो ध्यान का केंद्र बन सके हम अधिकतर हम क्या करते हैं हम बाहरी रूप से अपने आपको निखारने की चेस्टा करते हैं, हम अपने कपड़े सुन्दर कर लेंगे, हम अपने उपर इतर वितर लगा लेंगे, या कुछ ऐसी हरकते करेंगे, लोग ऐसी उट पटांग हरकते करते हैं, लोगों को आकरशित करने के लिए, वास्ता में वो कौन सी चीज है, जो सब को आकरशित कर लें, तीनों वो शब्दों का इस्तेमाल क्या गया है, करशती आकरशती इतिक्रिश्न, करशती आकरशती सभी को आकरशित जो कर ले, वो क्रिश्न है, चाहते तो हम भी सभी यही है, और मजे की बात है कि हमारे सब के भीतर भी क्रिशन था तो उत्paper ही मौशूद है जितना श्री क्रिशन में construir मौशूद हैं एक पहचांन किसी को नहीं है हर एक के अंदर जागरित नहीं हुआ हो शुब्तवस्था में सुब्तवस्था में हर मा के यहां जब जननता है तो वो इसको अपने बच्चे को कोई ये शोदा के नंदलाल से कम नहीं समझती, मा, आया ना बोलो, जो भी माता है, बेहने, बेटियां, जो हैं हमारी यहां पर, वो जानती है, अपने बच्चे को सभी जो लाड़ करती है, वो कृष्ण रूप में ही करती है, और बच्चे भी अपने आपको कृष्ण कहीं ना कहीं समझना शुरू कर देते हैं, लेकिन, जिस, जब हम बात कर रहे हैं श्री कृष्ण जी की, वो हैं सचिदानन्द सो रूप, जो सतचित आनन्द रूप हैं, क्यार था इस बात का, जो सत्य हैं, सदा थे, सदा हैं, सदा रहेंगे, क्या ये उनके भौतिक रूप की बात हो रही है, बिलकुल भी नहीं, क्योंकि भौतिक रूप तो एक बार था, एक समय के बार वो चला गया, भौतिक रूप, लेकिन जो कृष्ण तत्व है, वो ना कभी गए हैं, ना कभी जा सकते हैं, ना कभी, वो सचिदानन्द रूप हैं, हम सब के अंदर भी सचिदानन्द रूप में विराजमान हैं, हम तो अपने गुरुदेव की, हमारे मेरे गुरुदेव के यहां जो अभी वादन किया जाता है, उनके आश्रम में, हम सभी को एक दूसरे को जाय सचिदानन्द जी बोलते हैं, आप सोचिए, मैं आपको बोल रहा हूँ, जै सचिदानन्द जी, आप मुझे बोल रहे हैं, जै सचिदानन्द जी, मैं आपको बोल रहा हूँ, आप मुझे बोल रहे हैं, अगर आप सचिदानन्द हैं, मैं सचिदानन्द हूँ, तो यहां श्री कृष्ण को सचिदानन्द कहा जा रहा है, इ आप सचिदानन्द रूप हैं, मैं आपको नमश्कार करता हूँ, एक दूसरे को हाद जोड़ कर कहते हैं, जय सचिदानन्द जी, तो बड़े कमाल के बात है, कहीं न कहीं इस तत्व को समझना है, कृष्णी तत्व मुझे में भी उतना ही मोजूद है, जितना आप में, जितन स्वंश्री कृष्ण में, तत्व मौझूद है, बस वो प्रगट करने की बात है, अब बात ही है कि अपने भीतरम कितना प्रगट करें, भगवान कृष्ण जब प्रगट हुए, तो प्रगट होकर, अब मैं उनको कोई कहानिया सुना हूए, यह मेरी वाली नेचर नहीं है, कि मैं आपको स्टोरी जना हूँ कि वो अगा सुरुका, बका सुरुका, टका सुरुका बद किया, उन्होंने मारा-बारा-एंकिया, ठीक है मारा, जुरूर मारा, उनके जीवन में इतनी प्रअबलम्स आही, जितनी आपकी नेधे जीवन में तो कभी आही नहीं, आप सोचे कि काली रात टाइम वैसे खराब अब हर तरह से अशुब सिंटम जो है वहाँ पर हो रहे हैं और जेल में भी साथ दर्वाजों के बीच में कैद हैं साथ दर्वाजों के बीच में कैद हैं प्रहरी बैठे हुएं यह अलग बात है कि वो बाद में सो गए उनकी माया का जो सरू पर हमारे आने का सबसे बड़ा मकसद उसी कृष्ण तत्व को ही खोजना है बस वो खोज जो है यहां से शुरूओ या वो खोज वहां से शुरूओ अब यह डिपेंड करता है आपके उपर कि आप किस रूप में उसे खोजते हो हम उसी की बात करें किसी तरीके से अगर हम उस ठंग से घटित हो जाएगी अगर हम अपने बीतर कृष्ण तत्व को खोज पाएं तो तो कृष्ण तत्व के बात क्या होती है अगर हम खोजते हैं किसी किसी शायर ने खूब लिखा है कैते मेरे दिल में दिल का प्यारा है मगर मिलता नहीं मेरे दिल में दिल का प्यारा है मगर मिलता नहीं हर शे में उसका नजारा है मगर मिलता नहीं है तो सही कृष्ण तो कणकण में है कृष्ण तो कणकण में है हम वही विरिंदवन वासी या मतरावासी या द्वारकावासी किसी विरूप में उनको कहें हम सिर्फ एक कृष्ण के बाद क्यों करें हम किवल एक क एक स्थान पर उसे सीमित क्यों करें अगर उसे ढूंडना ही पड़े तो सबसे पहले आपने ही दिल में खोजेंगे मेरे गुरुदेव ने तो मुझे यही सिखाया है दिल ही खोज, दिल ही दिल खोजो कभी शुरुआत करना तो भीतर करना असली मंदिर मस्जिदों में, बाहर के मंदिरों में डूंडते हैं हम उसे अच्छा रखता है, सुन्दर हैं वो भी धमश्कार के योगें हैं कभी जाना तो जरूर मत्रा वरिंदा वन जाना जरूर जाके पैरे दर्शन करना उन मंदिरों के जरूर आनंद की अनुभूती अविश्य होगी पर याद रखना, ढूनना तो अंत में अपने ही भीतर पड़ेगा अपने भीतर एंटर किये बगार, अपने भीतर आए बगार गुजारा नहीं है मतलब नहीं है यहाँ ढून लो के वहाँ ढून लो ऐसे ढून लो, के वैसे ढून लो ढूनना तो अपने ही भीतर पड़ेगा बात समझ में आ रही है तो कृष्ण तत्वा अपने भीतर मौजूद है पात्रा और खोज करते है कैसे हैं कृष्ण मेरे भीतर जो कृष्ण है वो कैसे है क्या भी भी आपसे दुसंसार के दो, चार, दस, बीस लोग तो आकरशित होते होंगे मैं बाहरी रूप की बात नहीं कर रहा हूँ चलो आप सुन्दर होंगे, मान लिए आप सुन्दर होंगे, बाहरी रूप से भी होंगे ठीक है, लेकिन यहां जो बात हो रही है यह गुणू की बात हो रही है कुछ तो आपके अंदर ऐसा होगा जो आकरशित करता होगा लोगों को क्या आपका चेहरा है? उसको थोड़ी दर के लिए साइड में कर देता है क्योंकि यहां फिजिकल उसकी बात नहीं हो रही चेहरा आज हे कल-गुरूप हो जाएगा फिर क्या करेंगे? कुछ ऐसा, कुछ ऐसा जो आपके किर्दार की खुषबू हो कुछ ऐसा जो आपके विप्थित्व की खुषबू हो जाए वो क्रिषण है मेरे भीतर भी क्रिष्ञतत्तु है आपके भीतर भी कृष्ण तत्व है, उसी कृष्ण तत्व को खोजते हैं, बड़ा सुन्दर है, बड़ा प्यारा है, खोजने लायक है, खोजना चाहिए, दिल ही खोज, दिले दिल खोजो, प्रियास तो उसी को खोजने का किया जा रहा है, तो जरा कैसे ढूंडें उस कृष तो कृषिन जी के गुण जो हैं, यहां पर मैं आपको कृषिन जी के गुणों में, तो मैं एक बार उनके गुण गिनाता हूं तो आप उनके साथ डूबकी लगाएंगे, बड़ा आनंद रहेगा इसमें, कृषिन जी के 64 गुण, 64 क्वारिटी जुद में कही जाती है, कि सच उसके पैगंबर हैं, उसके भेजे हुए फरिष्टे हैं, नमशकार है, किसी ने कहा कि हम उसके पुत्र हैं, नमशकार है, लेकिन किसी ने यह नहीं कहा कि हम हम वही हैं, यह जो कहने वाले आये, यह श्री कृष्ण ही आये, सब ने अपनी अपनी बात कही, सब ने अपनी ब मैं जड़ा उनकी व्याख्या में आपको ले चलता हूँ थोड़ा थोड़ा उनकी गहराईयों में, तो बड़े प्यार से जड़ा डुपकी लगाएंगे, श्री कृष्ण जी के रूप के अंदर डुपकी लगाएंगे, तो आप भी थोड़ा उनको अनबव कर पाएंगे, तो हम यहाँ पर डुपकी लगाते हैं श्री कृष्ण जी की गीता में और उनकी गीता के साथ-साथ हम उनको थोड़ा और गहराई से समझने का प्रयास भी करते हैं, तो यहाँ पर हम बात करेंगे, एक मुनिटा, बस यह जो हम पात करेंगे हैं पर, तो हम सबसे पहले भगवाएं श्री कृष्ण के गुणों के बात करते हैं, उनके क्वालिटीज के बात करते हैं, जो उन्हें कृष्ण बनाती हैं, आएए थोड़ा समझते हैं, कि कृष्ण भगवाएं के 64 गुण, पहला गुण कौन सा है, जर आपने दर्ट टोलते रहना, इस बक्ति रसामरित सिंदु में 64 गुण बताया गया है, विशेश हैं, कुछ गुण ऐसे हैं, जो हमें और उनमें समान हैं, लेकिन कुछ गुण ऐसे हैं, जो उनमें यूनीक हैं, तो जो हमारे समान हैं, उनकी बात करते हैं, संपूर्ण शरीर का सुंदर स्वरूप हैं, जिनके बारे में सुनते हैं, आदरम वदरम, नैनम मदरम, फिर इसी तरह से सारी व्याख्या करते करते, लास्ट में कहते हैं कि मदुरादे पते, अकिलम मदरम, ये मदुरता की परम सीमा हो प्रभू आप, आपका सब कुछ मदुर है, आप इतने सुन्दर हो, इतने सुन्दर हो, तो कि जिसके कण कण सुन्दर है, जिसका रोम रोम सुन्दर है, इसको मदुर अश्टकम में डाल गया है अगर आप उसका आप भगवान च्रीकर्षिन के व्याख्या सुनना चाहते हैं तो यह बड़ा है सुन्दर बहुत ही प्यारा है तो जहां उनकी इतनी महिमा गाई जाती है तो यहां पर क्या कहते हैं भगवान क्रिशन के जब ग्रूप की बात कर रहे हैं तो उनके अप्रभू आपका सब कुछ मधूर है, आपकी होट, आपका मुक, आपकी आखें, आपकी मुस्कान, आपका हृदय, आपकी चाल, आप मधूरता के ईश्वर हैं, परमात्मा है, सुद्धर, अच्छा यही गुण क्या हम अपने अंदर नहीं चाहते, लोग ऐसा अन्यक लोग हैं, जो चाहते हैं कि लोग उनके चेहरी की तारीफ करें लोग, उनके चेहरी की लोग तारीफ करें, मैं तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुमें बनाया, चाहते तो हैं ऐसा, कि लोग हमारे साथ भी ऐसा हो, कि लोग हमारे भी आँखों की तारीफ करें, हमारे भी मुस्क विलीन हो जाए परमातमा है परमातमा होंगे तो फिर ऐसे ही होंगे इसे नीचे दबाती नहीं करेंगे इसके बाद और भी कहा आपका बोलना मदूर है आपका चरित्र मदूर है आपका तिर्चे खड़े होना मदूर है आप संसार में कुछ तिर्चा खड़ा हो जाए आप उ इसको कुछ उल्टा सिदा ही बोलोगे, यह जो टंगी कर रहा है, लेकि यहां, हरे अदा मदूर है, आम लोगों को वस्तर पहनाओ ना बच्चों को, छोटे बच्चों को वस्तर पहनाओ, तो बच्चे वस्तर में हम लोग बड़े भी फलाने वस्तर पहन कर तुम सुन्दर ल यह हमारी आत्मा की सभाव की बात हो रही है, कभी अपने भीतर उस शुनिता में डुग के लगा के देखिया है, कभी अपने भीतर के कृष्ण तत्व को देखा है, एक तरफ कृष्ण है, एक तरफ भगवान बुद्ध है, हैं दोनों एक, दोनों को मैं अंदर से comparison की बात क जब भगवान कृष्ण कह रहे हैं, कि मैं सबसे पवित्र ओंकार स्वरूप हूँ, मैं स्पृत्वी की माँ हूँ, मैं स्पृत्वी का पिता हूँ, मैं वेदों में यजुर वेद हूँ, साम वेद हूँ, इस सब मेरी ही बनाय हुए हैं, सभी जो सदगरंथ हैं, कि मेरी ही द्वारा प्रगट हुए हैं मैं इस सब का पिता हूँ पिता हम असे जग तो माता धाता पिता महा कि मैं ही पिता हूँ, मैं ही माता हूँ मैं ही संसार का पिता मैं हूँ यान सार संसार की उत्वत्ति का कारण मैं हूँ सीधा सीधा परमात्मा की definition बता रहे हैं क्या परमात्मा श्री कृष्ण है तो हम क्या है अगर श्री कृष्ण परमात्मा है हमारा उनसे क्या connection है हम भी वही है हमारे शास्त्रों में जो सोहम जैसे महावाक के यूज किये गए किसले यूज किये गए है ये कहा जा रहा है कि जो तुम हो वही मैं हो चाहते तो हम भी वही हैं गुण तो हमारे अंदर भी वैसे ही है थोड़ा सा थोड़े से कम प्रगट हुए हैं हमारे अंदर वहाँ थोड़े ज़्यादा प्रगट हुए है तो डुब की लगाने लायक तो हैं अब श्री कृष्ण है, तो क्या कहा, उनका संपून शरीर सुन्दर सरूप है, समस्त शुब गुणों से वो अंकित हैं, अतीव रुची कर, बाते उनकी रूप को निहारने लगो, लोग अभी भी उनके मूरत को देखते देखते लोग अभी भी निर्वान को अप्ड़त हो आज भी, पांच हजार साल बाद भी वो जल्वा उतना ही कायम है, जितना कभी था, उतना ही कायम है, आज उनकी मूरत के अंदर से वैसी जलक है, मतलब ना कभी जाये, ना कभी आये, वो तो सदा सदा है, कि कृष्ण कभी गए हैं कहीं, कहीं जा सकते हैं, आवे नजावे मे मेरा पिर अविनाशी, मेरा प्रीतम जो है वो अविनाशी है, वो कभी आता नहीं, कभी जाता नहीं, वो सदयव रहता है, मेरे ही भीतर है, मेरा ही रूप बनके है, आप ही का रूप बनके बैठा हुआ है, मेरा कहने का हरता है कि जब जब डुब की मारनी है भीतर मारनी है, ब आप तुम्हें समझ में आये कि नहीं बताओ इस्ट्री में जाकर टटोलना चाहते हो सिर्फ और इसी पर वाद भी वाद करना चाहते हो आपकी मरची लेकिन सुख चाहते हो आनंद चाहते हो अपने भीतर उस कृष्ण तदो को प्रविट करना चाहते हो तो बात को सुन लो ज जाकर चेंज कर पाएं, क्योंकि इसके बिना ना मज़ा नहीं आएगा, बात फिर अधूरी से रह जाएगी, इसके बिना मेरे अंदर चेंज नहीं आया, मैं तो गदा का गदा ही रहा गया, क्रिशन जी सब क्रिशन जी ये, क्रिशन जी वो, हमने उनकी तो महिमा गाई, लेकि आप करो तो मज़ा आजाए, अति तेज जुवान है, उनका हो रहा ऐसा है, इनका अबम अंडल ऐसा है, जो देखता है दिवाना हो जाता है, पर देखने के लिए भी तो नजर चाहिए, अब देखा तो दुरियोदन ने भी था, और देखा गोपियों ने भी था, देखा अ जैसो ने देखा, तो उसके अपर कुपित हो गए, शकुनी जैसो ने देखा तो उनके हालत खराब हो गए, ये कैसा, ये कैसा, चलिया, ऐसे ऐसी गालिया देखा होगा वो एपिसोड, 108 गालिया और वो भी घटिया से घटिया दरजे के गालिया, किसी को कह रहे हैं, उनी श भगवाण आप मुझकूराते हैं, जब गालियां बढ़ें तो आपका स्थित्र अगर अंदर से शान्त रहता है, स्थित्प्रग्य कहा प्रभू ने, स्थित्प्रग्य, अगर स्थित्प्रग्य रहते हैं, रहते हैं सारे सुकों और दुखोंसे पार अपने आपको आतम स्रूप में स्थित मानते हैं तो आप शृत कृष्ण ता तो को जानते हैं यह कुछ नहीं पता अब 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 तक सर्बाते बाते सुनिये प्रिश्न तत्व मतलब मेरी आत्मा वो कृष्न है आपकी आत्मा कृष्न है अम सबकी आत्मा कृष्न है तो कृष्न हूं मैं अगर मैं कहूं आप भी कृष्न है सुन्दर है परम सुन्दर है जरा डुग की मार लेना हैं तो इतने सुन्दर जरा अपने गुणों पर काम करकर करके उभार लेना उन गुणों को, एक एक गुण पर काम करके उभारना तो प्रिश्न तत्व एक दिन प्रगट हो जाएगा, हो ना तो चाहिए, और थोड़ा डुगी लगाते हैं उनके विक्तित्व के अंदर, अतितेजवान है, पर हम सुंदर है, फिर भलवान है, महा है, यहां बात बल की हो रही है, मानसिक बल की बात करते हैं, सिमिलरली नित्ट युवा है, एवर यंग, कभी बुड़े होते ही नहीं, कभी बुड़े होते नहीं, जिसमें महाबारत में गीता सुनाय गे थी, उनके मेरे इसाफ़ से जो जो एज बताए गई है, लग-बग उनकी एज कितनी रही होगी, लग बग, चुरासी साल, 84 years के आसपास के उनकी एज थी, और कितने यंग थे, कितने यंग थे, चुरासी साल, यहां, चुरासी साल में बंदा आरपारी हो लेता है, यंग, और वर्य, एवर यंग, सदा से ही, नित्य युवा, हम भी चाहते हैं, आज विज्ञान भी यही खोज कर रहा है, कि किसी तरीके से लोग नित्य हुआ रह सकें, सदा हमारे अंदर कभी बढ़ा पाना है, हम सदा सुन्दर दिखें, शरीर के अंदर कभी अंग शिन ना पड़ें, यह सभाव कब हो पाएगा, जब तक अपनी आत्मा में डोकी नही लगेगी, यह बहरी रूप से आप इस शरीर को यह मरण धर्मा शरीर है, यह तो जाएगा, यह तो जाएगा आज नहीं तो कल यह तो पड़ा होगा चिता के उपर, कौन है जो नहीं जाएगा, हम उसकी बात कर रहें, क्या आपके भीतर उसको जान लिए है आपने, जरा भी तर डुकी लगा के देखें, एक बर पुने याद दिला रहा हूँ, मेरे दिल में दिल का प्यारा है, मगर मिलता नहीं, हर शेय में उसका नजारा है, मगर मिलता नहीं, ढूनता फिरता हूँ, उसको दर बदर और कूब कूब, यहां से वहां, वहां से यहां ढूनता फिरता में हर जगह उसको बुका रहा है मगर मिलता नहीं किसकी बात हो रही है हमारे ही आत्मतत्व की बात हो रही है हमारे ही आत्मतत्व की बात हो रही है तो बात तरह डुबकी लगा लेने वाली है यहाँ पर जब मदुरश्टिकम पढ़ते है तो भगवान की हर अदा सुन्दर है लेकिन इसी सुन्दरता को जब हम अपने भीतर जाकर देखते हैं तो वो जो तत्व निकल कर आता है सामने वो कुछ और ही है यहां हम एक तरफ हम भागवत गीता की बात करते हैं तो एक तरफ हम अपने अंदर अपने अंदर के उस तत्व की बात करते हैं जहां पर हम अपने भीतर उतर के देख पाएं, हमारे मन के अंदर आत्मा का तत्व भी प्रगट हो सके, यहां मैं बात करूंगा यहां पर कि जिस तरीके से, जिस से हमारे भीतर भी प्रमात्म तत्व प्रगट हो सके, उसकी बात करते हैं, तो मैं एक बार पुने उनके गुण में उन्हें ऐसा लगता कि जैसे सारे खेलुनी के लिए हो रहे हैं उनके शब्दों में ऐसा संदर ज्ञान है भाष्या का हो सकता है संसार में रहने एक लोग होगा जिनको ग्यान होगा जुरूर होगा लेकिन इन सारे गुणों का फाइनल समन में जिन में दिखता है वो श्री कृष्ण है सुन्दर है ऐसी सत्यवादी है जूटका तो सवाल ही नहीं पैदा होता हम भी देखें हमारे अंदर कितनी मात्रा में सत्य मौझूद है आपके अंदर है डेफिनेटली हम कृष्ण रूप में किसी ने सवाल कर रहा है कि क्या हम भी पूर्ण रूप में कृष्ण बन सकते हैं वाइनॉट पहले हम अपने गुणों को निखारते हैं पहले जो अशुद रूप पढ़ा है यह अशुद जैसे एक हीरा है गुणों ही है हीरा है लेकिन वो पढ़ा है गंदी नाली में पहले तो उसको वहाँ से निकाला जाएगा उससे धोया जाएगा वाश किया जाएगा फिर उसके गुणों को निखारा थोड़ा सा पॉलिश की जुरूरत भी पड़ेगी क्योंकि पड़े पड़े बहुत टाइम बीच चुका है तो कुछ और उसके ओपर काम भी करना पड़ेगा है सब कुछ हमारे अंदर वैसा ही बस थोड़े से अवगुण जो है थोड़े ज़्यादा आ गए है इसलिए इसलिए थोड़ा सा उस पर काम जो है वो करना पड़ेगा अपने उपर तो निखारने के लिए प्रियास करने पड़ेंगे किसी का सवाल है कि क्या हम पूर्ण रूप से कृष्ण बन सकते हैं येस वाइ नॉट वाइ नॉट अंत में क्या होगा पहले हम अपने गुणों को निखारेंगे परीद साहब एक फकीर हुए है लिखते हैं फरीदा आप सवारे मैं मिले तो खुद को सवार पहले सवार ताकि तुझे मैं मिल जाओ वो मैं की बात जब करें वो परमात्मा की तरफ से कह रहे हैं मानो भगवान श्री कृष्ण हमें कह रहे हैं ऐसा मान के चलो वो कह रहे हैं फरीदा आप सवार तो मैं मिले मैं मिले यां सुक होए मुझे मिल जाने के बाद तू सदा सुकी हो जाएगा और जे तू मेरा होए रहे अगर तू मेरा होके रहता है तो सारा जग तेरा होके रहेगा जब तू मेरा होके रहेगा वो भगवान फर्मा रहे हैं मानलो भगवान कृष्णी फर्मा रहे है कि तू मेरा होके रहे, तो सारा संसार तेरा होके रहेगा, ये क्या कह रहे हैं, ये बात कर रहे हैं समर्पन की, ये बात कर रहे हैं समर्पन की, तू समर्पित हो जा, तो पहले तो अपने गुणों पे थोड़ा निखार अपने आपको, इतना योग्य तो बन, इतना योग्य को भूल जा, अपने आप को पहले तो निखार, फिर अपने आप को लीन कर दे, अब मिलने से पहले भी वरवदू के गुण मिलाये जाता है था, संसार की भाषा में बोल रहा training, संसार में भी वरवदू के गुण मिलाये जाते, आत्मा और परमात्मा की गुन कुछ तो मैच करेंगे न, जब मिलेंगे, आत्मा परमात्मा के साथ मिलन होगा, तो गुन तो मैच करेंगे, आत्मा को परमात्मा, पहले आत्मा को जाने तो सही, अभी तो हमने खुद को शरीर जाना हुआ है, हमने आत्मा जाना ही कहा हुआ है, आत्मा को जानते ही पता सुंद्र बहुत सुंद्र लॉक्र पाटू है। अभ आप मदूर भाषी के बारे में आपकी वाणी में मिठास है। आपके अधर क्या चिंजा है भी जैसे थे वैसे रहे वात बनी नहीं गुरतु के गुरतु रहे फिर कैसे बात बनेगी बात तब बनेगी जब कुछ परिवर्टन आएगा मैं निकुरूंगा तो परिवर्टन आएगा मेरे भीतर कृष्ण जागरित होंगे वो तत्व जागरित होगा तो आनन्द आएगा तो मैं आकरशित कर पाऊं चाहते तो हैं सब लेकिन एहनकार में कभी नहीं होगा इस शरीर के बोध से उपर उठना पड़ेगा तो हर वक्त अपनी आत्मा का बोध बनाए रखें अपनी आत्मा का कि मैं आत्मा हूँ मैं आत्मा हूँ मैं आत्मा हूँ मैं शुद्ध हूँ मैं शुद्ध हूँ ये शरीर मैं नहीं इधमनमम, ये मेरा नहीं, हाँ मैं इस शरीष के भीतर हूँ, ये कुर्टा जैसे मैंने पहना हुआ है, पर मैं कुर्टा नहीं हूँ, बस मैं इतना ही कह रहा हूँ, मैं एक शुद्ध चेतना आत्मा हूँ, मैं एक शुद्ध चेतना आत्मा हूँ, और ये भी कोई तोतारटर को पहचानते हो जिसके लिए बुद्ध ध्यान लगाकर जो बैठे रहते हैं अपने अंतर में देखते रहते हैं आपको क्या लगता है क्या करते हैं बुद्ध क्या करते होंगे बैठके किसका ध्यान करते होंगे अपनी शुनिता का उस परमानंद का आत्मा में लीन हो जाते ह ऐसे ही श्री कृष्ण भी बैठकर हम कहते हैं अच्छा श्री कृष्ण आखे बंद करके बैठते होंगे शेष शेया पर विश्ण रूप में विराजमान है वहाँ पर सदा आनंद में क्या कर रहे होते होंगे वहाँ पर अपने ही आनंद में लीन होते हैं अपने आनंद में लीन होते हैं अच्छा परमात्मा से जुड़े होए होते हैं अच्छा वो परमात्मा से जुड़े होए होते हैं तो वो खुद क्या है फिर उसी शुन्यता का रूप है तो ज़रा डुबकी मारना उसता तो को समझना तो मज़ा आ जाएगा थोड़ा गहरा डूबना लाइक करने वही वीडियो को यह तो लोग बड़ी कंजूसी करते हैं बात बुरी समझ में नहीं आती उथरा डूब की लगा लें यहां वाले भी थोड़ा सा अदर पहुँच जाएं अब जो गरवड होगी होगी उसमें हम क्या करें हमने जो अपने मर्जी से तो जो किया नहीं जो हुआ हुआ देखते हैं चलो next वाकपटू है अगवान श्री कृष्ण बोलने में अती मधूर है अती मधूर है बोलने में उनके अंतर ऐसे गुण है कि बोलते हैं तो इतना सुंधर बोलते हैं कि उसथी सुनता ही चला जा है आज भी चाहे वो एक धारावाही की क्यों नहीं है वो एक सीरिली क्यों नहीं है जैसे अलग-लग रूपों में जो सीरियल बने हैं महाबारत में आज भी श्रीकृषिन जी की वारणी सुनते हैं चाहे वो किसी ने की उपर फिलमाई गई है आज भी इतना ही सुन्दरिया मौजूद है हाया ना अगर आपने डूबकी लगाई है रिसेंटली हमने कुछ पार्ट दोबारा से देखा बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर एक एक शब्द जो है फिर देक अंदर उतर जाए सबसे बड़ी बात क्या है जैसे जैसे हम बड़े होते जा रहे है हमारा ज्यान भी तो बढ़ता जा रहा है हमारी समझ भी तो बड़ती जा रही है वही भागवद गीता जो उसे 20 साल पहले पड़ा करते थे अच्छा आपने पढ़ी है भागवद गीता पढ़ी है किसी ने या उपर उपर से गीता करे जा रहे हैं ये क्रिशन जीसे प्रेम करते हैं लेकिन गीता नहीं पड़ दि favorable भागवत गीता नहीं पड़ी जिस गीता के नाम पर कस्मे कहते हैं उस गीता को पड़ानी कभी तो पूरी तरह हिंदू नहीं है जो भुष ध्यान रखना हिंदू किरफ शब्दों से शिंदू नहीं होता तो कुछ ना कुछ तो अंदर डुबकी लगने चाहिए बैस समझ में आ रही कुछ इंपोर्टन्ट है पढ़ने की जरूरत है डुबकी लगाने की जरूरत है एक बार कभी फिर ले चलेंगे यात्रा पर आपको शिमत भागवद गिता की यात्रा पर जरूर जानना चाहिए कृष्ण तत्व के अंदर थोड़ा ओर डुबकी लगाएंगे थोड़ा ओर गहरे जाएंगे जरूर करेंगे डेफिनिट दे करेंगे तो जरूर डुबकी लगाना तो ये एक जुद्धा तो हमने इसके अंदर पाया, इसके अंदर, इसके अंदर, मैं आपको अश्टावकर गीता के साथ भी इनको comparison करके बताता हूँ, ताकि आपको पता चले कि ये दोनों चीजें किस तरह से आपस में match करती हैं, क्योंकि दोनों चीजें का जो बेश है नाश्टावकर गीता और शिमत भागवत गीता है, दोनों गजब के अपने आप में जो उनका स्वरूप है, दोनों का अपने ही अपना स्वरूप है, आप जितना उसमें डुबकी लगाएं, आपको अलग-अलग रूपों में पता चल के लिए, तो भगवायन श्री कृष्ण अपने स्वरूप के बारे में बताते हैं, एक बार क्या बताते हैं, यह जड़ा इसको सुनना, बड़े प्यार से सुनने लायक है, बड़ा प्यारा है यह, एक मिनिट, भगवान कृष्ण श्रीमत भागवत गीता के नौमे अध्याये में अपने बारे में बता रहे हैं कि मैं कौन हूँ, उनकी वैक्या सुनते हैं, बड़ी सुनतर है, क्या फर्माते हैं, मुझ निराकार परमात्मा से ये सब जगत, जल से बरफ के सद्रिश परिपूर्ण है, जैसे जल से बरफ बनी, मैं वो जल तत्व हूँ, जिस से सब बना, ये बरफ बनी, बनी, सॉलिड हुआ, लेकिन वास्तवीक तत्व मैं हूँ, मनि-मनि, यहां भगवान कृष्ण की बात हो रही है, मैं जब कहा रहा हूँ, उनकी भाशा कहा रहा हूँ, मुझ निराकार परमात्मा से ये सब जगत इस तना से व्याप्त है, मुझ से व्याप्त है कि मैं सृष पूछ रहा हूँ आपसे, कैसे होंगे, अगर यहां हुए तो कैसे होंगे, मेरे भीतर हुए तो कैसे होंगे श्री कृष्ण कैसे होंगे, कुछ समझ में आ रही है बात, सवाल है, बड़ा इंपोर्टन्ट है, अचा कैसे होंगे श्री कृष्ण अगर हुए तो, जड़ा औ उनकी व्याक्या पढ़ते हैं? सोड़ा और समझते हैं बात को. क्या फर्माते हैं? नचे मत्से थानी, भूत आनी पश्चे में योग मैश्वरं। भूत ब्रिन्न चे भूत अस्थो ममा आत्मा भूत भावना। इस तरह से भगवान की व्याक्या करते हैं. सोड़ा और आगे पतारता हम आपको, अब यहाँ देखो, यहाँ जो बात करते हैं यह अपनी व्याख्या दे रहे हैं, अप्चुलि अपने बारे में बता रहे हैं, जरा समझे ना, यथा आकाश्थितो नित्यम वायू सर्वगत्रो महान, तथा सर्वानी भूतानी मत्स्थानी त्यू पधार् बतारता सर्वट्रो में भूत विचरने बारे महान वायू सदा आकाश में हिस्तित है, वैसे ही मेरे संकल्प्दार उत्पन होने से संपूर्ण जगत भूत मेरे में हिस्तित हैं। बगवान क्या फर्मा रहे हैं, सब कुछ मुझ से ही उत्पन हुआ है और अंत में मुझी में समा जाएगा, मुझ से उत्पन हुआ और मुझी में समा जाएगा, मैं कणकण में व्यापत हूँ, सभी भूतों में, सभी भूतों का मतलब भूत जो वर्ड यूज कर रहे हैं, हम जीवों के लिए हम सबके लिए उसगर रहे हैं मतलब इसमें पशू-पक्ष्य भी आगे जीव-जन्तु भी आगे इनसान भी आगे पृत्वी भी आगे आकाश भी आगा है सभी ततव आगे सभी भूतों में पंच ततवों में कौं सा चीज है जो सबके अंदर common है, मैंने फिर example दे रहा हूँ, मेरे भीतर है भगवान, आपके भीतर भी है श्री क्रिश्न, मेरे भीतर भी है, यहां भी है, इस खाली जगा पर, है, आकाश में, जहां हमारा अभी चंद्रयान गया है, वहाँ पर भी है, है तो सही, अच्छा बीच में, पृत्वी और खाली पन है न, इस एमटी स्पेस, इस एमटी स्पेस इज, इस क्रिश्न, यह वो परम परमात्मा की अनुभूती है, यह कणकण में मौजूद है, क्या, खाली पन, यह खाली पन के रूप में हर स्थान पर मौजूद है, अच्छा आपको होगे कि हम, यह तो भरा बरा सा है शरीत के अंदर तो हम मास है, हड़ी है, यह सब, उसके अंदर क्या खाली पन नहीं है, है तो सही, आप जानते हो अच्छे से, हर एक के अंदर एटम है, एटम के अंदर भी वही नूकलिस है, और उसके आसपास में इलेक्ट्रोन और पॉजिट्रोन चक्र लगाते हैं, पता त मुझे अपने भीतर की शुनिता में डुब की लगानी पड़ेगी, मुझे अपने भीतर की शुनिता में डुब की लगानी पड़ेगी, जरा लगा ही लेना, लगा ही लेना, एक बार पूर है, श्री कृषिन जी की बात समझते हैं, क्या फरमा रहे हैं प्रभू, देखो, बात बड़ी गजब की करते हैं, अंत में क्या कहते हैं, कल्प के अंत में सब भूत मेरी प्रिकृति को प्राप्त होते हैं, सब भूत मतलब everybody, everyone, मेरी प्रिकृति को प्राप्त होते हैं, और कल्पों के आदिम उनको मैं फिर से रच देता हूँ सब मुझे में दीन हो जाते हैं और मैं फिर से उसको द्वारा से प्रकट कर देता हूँ ठीक वैसे ही जैसे बीज से पेड़ बना और लास्ट में वो सारे बीज जो है वो धर्ती में समागे धर्ती के जब वो दुबारा से स्रजन हुआ तो धर्ती में से दुबारा वीज प्रकट हो गए तो दुबारा दुबारा इस प्रकारी सिष्टी का खेल चलता रहता है इसी तरह से अलग लग रूपों में अपनी व्याख्या करते हैं बड़ा सुंदर है ये व्याख्या जरा समझ लेने की बात है अच्छा अपने बारे में और बहुत सारी बाते करते हैं मैं कुछ बातों को समझाने के लिए कि मैं किस तरीके से मैं बात करता हूँ तो अपने ज्ञान के रूप में बताते हैं पुछ जरा सुनो इनकी बादें। रिष्टी से सोचो कौन सी व्याख्या दे रहे हैं प्रभू क्या कह रहे हैं मेरे अलावा कुछ और है ही नहीं मेरे अलावा कुछ और है ही नहीं सब जगा पर हर रूप में मैं ही व्यापत हूं यह व्याख्या किवल और किवल सनातन धरम में पॉसिबल है बाकि किसी को घृत तू पता भी नहीं है यह चीज हूँ क्या रही है, क्या सोचके बैठे हैं, हमने कहां boundaries में define कर दिया, सनातन धरमवारों को भी पूरी समझ कहा है, बात को छोड़ा डुपकी तो लगाओ अंदर, ऐसा कैसे हो सकता है कि घी भी मैं, हवन भी मैं, लकडी भी मैं, ऐसा कैसे possible है, जो जल रही है, उसमें सम्विधा डाले जा रही है, वो भी मैं, यह कैसे possible है, यह किसकी बात कर रहे हैं, फर्मा रहे हैं कि हर एक के अंदर, हर एक जीव में और अजीव में, वो जो परम शुन्य तत्व है, वो मैं हूँ, जरा कन कन में एक बार फील करके देखना, उर्जा के रूप में जो वो मौजूद है, वो परम तत्व, वो कन कन में मौजूद है, उस रूप में भगवान अपनी व्याख्या दे रहे हैं, जरा डुक की मार लेना, क्रिशन तत्व में, ऐसा ना हो कि चूक जाओ, ऐसा ना हो कि चूक जाओ, आत्मा में ही सर्व सब कुछ कर रहे हैं एक बार पुने अच्छा यहां पर एक बार पुने वह अली बात फर्माते हैं पिता हम अस्य जगतो माता धाता पिता महा कि वेद्यम पवित्र ओंकार रिक्षाम जरुवेद चह इस संपूर्ण जगत का धाता अर्थाता धारण करने वाला मैं हूं भगवान कृष से संपूर्ण जगत प्रगट हुआ है फिर कहा कि मैं ही पवित्र ओंकार सुरूप हूँ और मैं ही रिगवेद हूँ सामवेद हूँ यजुर्वेद भी मैं ही हूँ अधी सुन्दर बात है कुछ रसुन के देखे क्या गजब की व्याख्या दे रहे हैं अपने बारे में कि प्रभवे प्रलै स्थानम निधानम बीजम अव्ययम प्राप्त होने के साथ साथ परमधाम भरम पोशन करने वाला सबका स्वामी शुब अशुब का खेल करने वाला सबका वासस्थान जिसमें सब अवस्ते हैं वो मैं हूँ तो कन कन के अंदर ये जो दिव्विता मौजूद है तरह उसको फील करके देखें ये हैं श्री कृष्णा ये हैं श्री कृष्णा कन कन में वो जो दिव्विता मौजूद है जहां से सब उत्पन हुआ जिसमें सब जाके समा जाएंगे वो जो रोम रोम में व्याब्त है व बात अधूरे मेरा जाओगे ठीक है श्री कृषिन जी का जनम हुआ वो भी सुरूप सुंदर है बहुत सुंदर है उसकी महाइमा सुंदर है उनकी हर बात सुंदर है लेकिन उससे भी जादा सुंदर तब आएगी जब हम अपने भीतर उसे जान पाएंगे तो जड़ा डुकी लगाना आपको पढले पढ़ रही है बात कुछ कैसे कृष्ण तव में डुकी लगानी है इस क्लास में मैंने तो कही निए कि मैं आपको लिला करने वाला आ पको जाने बगार बात बनने वाले नहीं है स्वम उनके पिता यहां बगवान फर्मारे ना पिता हम मैं पिता हूं उनके पिता जो इस धर्ती पर वो अव्तार लिया उन्होंने उनके पिता मतलब जो जो नोंने पालन करा नंदलाल जी तो एक बार उन्होंने क्या किया यग गिरच आया नंदलाल जी ने जो यग गिरच यग में ये था कि सब रिशिमुनियों को सब कोनियोता दिया सब आये रिशिमुनिगंड पूरा अर्इन्मेंट किया अपने वहां के सरपंच थे समख्या थे तो पैसा वैसा था गुटन के रूप मिन पैसा मौन ठीया सब कोनियोता या बर्क के आ रहे हैं, जितना जिनको बुलाया वो भी आए, जनको ना बुलाया वो भी आए, भीड जब लग रही है, तो अब ये जो हवन हो रहा है, हवन में जैसे समगरी वगरी डाली जा रही है, उसके बाद भोजन का प्रबंद किया गया है, सबी का, तो प्रभू भगवा संत अधिक कर लेखा, सिर्राम चितमाल में फरमाते हैं कि मुझसे संतों को अधिक जानना, तो संतों की, संतों की बंदना करते हुए, उनकी सेवा करने के लिए, भगवान कृशन जुटे हुए हैं, छूटे से बाल कृशन इदर से उदर, उदर से उदर, किसी की पत्तर आए वहाँ पर, तो देख रहे हैं सब की नजरे वहाँ टिक हुए हैं, अब किसी ने, किसी ने, अब जो नंदलाल जी से पूछ रहे हैं, नंदलाल जी से किसी रिशी मुनी जी की बात हो रही है, अब नंदलाल जी उनको प्राशना करते हैं कि प्रभू कृपा करो, इस जी यह जीवन सफल हो जाए नंद लाल जी किसी रिशी मुनी के आगे प्राष्णा कर रहे हैं कि भगवान के दर्शन हो जाए तो अनन्द आ जाए अब कमाल की बात रिशी मुनी और रिशी जी जो है वो देख रहे हैं करते भाई तो एक बात बताओ हम यहां पर तेरे यग के मात्मा पिता होकर भी समझ कहां बरसे पिता होकर भी पता कैसे लगे मर्द पर्दा डाल दिया ना पर्दा डाल दिया तो पता ही नहीं लग रहा कि वे पिता को भी नहीं पता लग रहा उनको भी समझ में नहीं आ रही कि यही जो मेरा मेरा जो बाल गोपाल है यही तो परमत पाले न पड़े हूँ जाएगा वो जो खुद बंदा सीधा होगा उसको टेड़ा समझ में आएगा बात सब की समझ में आएगी नहीं है बात अब ये नंदरलाज जी दुनिया के आगे नमश्कार करने हैं सब को और सब उसको देख देख के कनिया का हैं सब की नजर उसके उपर पड़ी होई हैं वो कहा है तो सब को आकरशित कर ले वो कृष्ण बिना कृष्ण तात्व को जाने बगैर पिता जिनके घर में श्री कृष्ण स्व आते होंगे 24 गंटे उनके साथ होते हैं तो भी वो कृष्ण तत्व को नहीं जानते इसके बिना उनको भी समझ में नहीं आती इसके बिना उनको भी समझ में नहीं आती वो जब तक सो जाने जिस देहो जनाई जानत तुमें तुमें ही हो जाए वही तुमें जान सकता है प् कैसे लीन हो जाओं आपको लीन ही होना पड़ेगा भाया आपको लीन ही होना पड़ेगा जाना तो तुम्हें ही हो जाए तुम्हें जान तुम्हें तत्व रूप को जब जान लेगा तो तुम्हें का रूप हो जाएगा इसका मतब यह नहीं कि लोग क्या करते हैं अब तेरे को क्या समझ में है, तेरे अंदर क्या परिवर्टनाया, सीज़ी सीज़ी बता तू, तेरे अंदर क्या चेंज आ रहा है, मेरा जो अंडरस्टेंडिंग है वो चेंज से सब्बंदित है, कि भई चेंज तो मेरे भीतर आना चाहिए, मैं तब बात करूँगा, राइट, सम पनी भीतर डूब की लगा कर उसे जान लिया ना, फिर वो कनकन में नजर आता है फिर, फिर जहां देखो उसके सिवा कोई है यह नहीं, बुलेशा कहते हैं, बुला, शो असाथी वक्ष नहीं, शो परमात्मा में इसे अलग नहीं है, बिन शो दे दूजा कक्ष नहीं, उसक सिवा कोई दूसरा है ही नहीं, कुछ कुछ काक भी नहीं है, उससे अलग तो, कनकन में वही बसता है, आपने कभी अनुबव किया है कि सिष्टी के कनकन में वह जो आनंद रूप बैठा है, आनंद रूप बैठा है, कभी अनुबव किया है कि सिष्टी के कनकन में वह जो आ अलग पाई है, तो मार लेना डुपकी, हत बड़ी है, भात डुपकी लगा लेने लायक है, कणकण में बैठा है, परम सुद्र है, उसी का दर्शन करने तो आए हैं, उसी को पाने तो आए हैं, वही होने आए हैं, दर्शन करने ही नहीं, वही होने आए हैं, जाने तो तुम्ह तुम्हें ही हो जाई जान लेने के बाद तुम्हें तुम्हारे जैसा ही हो जाएगा वो अलग नहीं रहेगा तो निर्वान को प्लद्ध होना पड़ेगा निर्वान शब्द का अर्थ क्या होता है निर्वान का अर्थ उनकी भाषा में भगवान बुद्ध की भाषा में दिये का बुझ जाना एहंकार रूपी दिये का बुझ जाना तो मेरे अंदर एहंकार था वो बुझ गया जो बच गया वो ये बचा तो एहंकार रूपी दिया बुझ गया तो बात समझ में आ गई आपकी जितनी समझ में आई तरह आप बात को पकड़ लो तो मेरा कहने का अर्थ क्या है यहाँ पर बात हो रही है अपने अंदर उस कृष्ण तत्व को जानने की डुग की मार लेना बात अधूरा तो बिलकुल आपको बिलकुल पता ही चल जाए अंदर की बात मज़ा आ जाए देखो नीते अधूरी बातों में रहर मज़ जाना ऐसा ना की बात की उपर उपर से चूक जाएं चूक नहीं जाना अच्छे से उसके अंदर डुग की मार लेना ताकि आनंद आजाए भीतर के क्रिशन तत्व को हम भी जान सकें भीशन के भीतर के क्रिशन तत्व को हम भी जान सकें तो ऐसा प्रियास करके देखना एक बार पूरे हैं दो चार बाते हैं अब ये तको ये सारे संत कहें एकी बात रहें यह कुछ अलग वो रहे हैं अश्टावकर कि केसे बात करते हैं जो वह उसी तत्व के बारे में अलग-अलग रुपबमें व्याख़ा करते हैं उसी चैतन्य का शैतन्य का साक्षात ग्यान पराप्तड करके कौन वराग्य और समताशे युग तो कौन गुरु जनम और मृत्यू के बंदन से तार नहीं देगा किसकी बात कर रहा है चैतन्य का साक्षात ज्यान प्राप्ट करना जिसको वो चैतन्य कह रहे हैं वो मेरे भीतर वो आपके भीतर परम आनंद रूप में परमात्मा बैठा हुआ है मेरे भीतर भी उतना ही आनंद में ही मौझूद है जितना आपके भीतर है एक कुत्ते के भीतर भी वो उतना ही मौझूद है एक हिरन के भीतर भी वो उतना ही मौजूद है एक चींटी के भीतर भी वो उतना ही मौजूद है है तो कणकण में उसको जाने बगार मर नहीं जाना उसको जाने बगार यहां से चले गए जूते मार मार के भगा दिये जाओगे वापिस फिर भाप्पिय जही आओगे उसको जानना है जानना है, वही हो जाना है क्रशन तत्व में लीन होना है, केवल कहाणिया पढ़के नहीं रह जाना केवल मंदिरों में डूपकीयां लगा-लगाके के नहीं रह जाना अच्छा है जा ना एक आदी बार हो जाने में प्राब्लम नहीं है पर मंद्रों के पीछे नहीं बढ़े रहे ना कोई लोग ने का मैं रूटीन बना रहा है परिंदा बन जाएंगे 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 हर बार हर हफ़ते चले जाएंगे जाओ, नमश्कार है, जरूर करो, लेकिन भीतर कुछ परिवर्टन आए, यहां कुछ बदले तो बहत बने, यहां कुछ बने तो जड़ा डुब की मारें अपने भीतर, आंके बंद करके भीतर देख लेना इस शुन्यता को, भीतर की शुन्यता को देख लेना, और जब अपने से अच्छे से डुब की लगाकर फिर भगवान क्रिशन की महिमा अच्छा देखना क्या कहते हैं जरा इतने खोल के कभी किसी ने कहा ये 22 बज़ के 22 मिनिट होएं exactly इस समय देखिए ना किरपा ध्यान क्यों चला जाता है सडनली महाँ पर हर पल हमारे साथ है परमात्मा आपके साथ हैं मेरे साथ हैं हर समय साथ है 22 बज़ के एक बार एंजल से प्राफना करते हैं प्रभू जैसे आज हम ये बात कर रहे हैं बस ये गीता का ये जो शिर्मत भागवत गीता का ग्यान ये मेरे भीतर मेरे अंतरा आत्मा में उतर जाए और मेरा ये जीवन जो है अपनी तो समस्क्राइल आप निकल लेना आप जरूर निकल लेना क्या फर्माते हैं बागवाई श्रीक करिश्ण ह करमा रहे हैं मैं ही सूरे रूप से तपता हूं वर्षा का आकर्शन करता हूँ और उसे बरसाता हूँ ए अरजुन मैं ही अमरत हूँ मैं ही मृत्यू हूँ और सत असत भी मैं ही हूँ कभी सुनिये ऐसी complete व्याक्य यह शिर्मत भागवत गीता का 9 अध्याय का 19 वा स्लोक है कभी सुनिया इतने सुन्दर व्याक्या किस तरीके से मैं ही सूरे रूप में तपता हूँ हमार यह जो बाकिद मैं किसी धरम के पर वो नहीं कर रहा हूँ कटाक्ष नहीं कर रहा हूँ लेकिन उन्होंने positive positive परमात्मा को कहा प्रकाश है परमात्मा अबने का अंदकार है परमात्मा बात पूरी नहीं होई क्योंकि अधूरी बात नहीं बनी परकाश परकाश परमात है तो अंदकार को नहीं है अच्छा अच्छा तो भगवान है तो बुरा बुरा क्या है उकुलते है शेतान है हमारे यहां अच्छा कोई concept नहीं है हमारे यहां अच्छा अच्छा भगवान है तो बुरा बुरा कौन शेतान है हमारे का शेतान भी वही है बड़ी जीब बात है आप किसी को कहोगे ना बड़ा जीब लगेगा उनकी भाष्या में उनकी भाष्या में दूसरे धर्मों वालों की भाष्या में शेतान बोलेंगे बिलकुल अजीब हमारे यहां तो कोई दूसरा कंसेप्ट ही नहीं तू दर्याओ सब तुद ही माही तू जिसम दूजा कोई ही नहीं तेरे जैसा कोई है नहीं, राम में तू तो रावण में क्या आलग कोई बैठा हुए, बैठा तो सब जगा तू ही है, बात समझ में आरी है, बात तो बड़ी गहरी है, इसलिए तू जरा डुब की लगा ले ना अंदर में, क्योंकि बात समझ में ऐसे आने वाली नहीं है, बार बार खुद को याद कर, उसमने चैतन ने सुरूफ को याद कर, क्योंकि जिसको तू सवास सवास में सभाले गा ना, एक दिन वैसा ही मिल जाएगा तू. मेरे गुर्दे फरमाते हैं स्वास स्वास में जब उसे स्वास स्वास में जब शिवो हम शिवो हम हाँ मैं शिवरूप हूँ हाँ मैं चैतन्य हूँ हाँ मैं आत्मा हूँ हाँ मैं आनंदरूप हूँ बार बार कह एक दिन ऐसा होगा कि स्वास अंदर जाएगी बाहर आएगी और बस उसके बाद अगली अस्वास अंदर जाएगी नहीं, बात खतम, बात खतम हो जाएगी, शरीर मरेगा, मैं ना मरता हूँ, ना मर सकता हूँ, ना हन्य हन्यमाने शरीरे, शरीर हन्यमान होगा, मरेगा, मैं नहीं मरता, बात समझ लेना, मैं उस परमतत्यों को जानने की ब मज़ लेना ज़रा ग्यान में अंतर में करना होना तो सुबह सुबह ब्रह्मुरत में साड़े तीन वज़े उठके लगना हमारे साथ देखो जूम पे जो बैठे हैं हमारे मित्र बंदू जो वाले को सभी को निवेजन कर रहा हूं ज़रा सुबह सुबह लग जाना साथ में मिलके मज़ा आ जाएगा बात समझ में आ रही है केवल शब्दों तक सीमित मत रह जाना ज़रा डुबकी लगा लेना राइट बात अंदर तक डुबकी लगा लेना तो केवल पूरा आएगा समझ में आएगा समझ में, सबको अंदर बड़े प्यार से समझ में आएगा, अंदर भी दिखाई देगा, अगर कुछ भी नजर ना आये ना, अंदेरा तो है, अंदेरा तो है, अंदकार का दूसरा नाम श्री कृष्ण है, कृष्ण मतलब क्या काला, अगर शब्दों के साब से देख खृष्ण काले, अगर तुम काली की भाषा देखना चाहते हो, मा काली का तो नाम ही काली, काला, काले को हमने इतना महतव क्यों दे दिया, लोगों ने तो सारा गोरे-गोरे को महतव दिया, हमने तो काले को भी महतव दिया, सनातन की महनता है, नमश्रकार की योग गया है, लूअ को लगाने हाए है जरण भीतर देखना अंधकार दिखे तो अंदकार सही अपना तो है मैं ध्यान ओशो ध्यान करवाया करते थे खोई similar दियान है जो ऊपने इस पे करवाते были त।ब करवाते हैं अंदकार ध्यान क्या है अंदकार द्यान, अंदर के अंधेरे को देखते जाना, मानो आप श्री कृष्ण को देख रहे हो, कोई रूप नहीं है वहाँ पर अंदर में, अंदर में कोई हमें कल्पना नहीं करने, अंदकार है, अंदकार को देखते जाना, ना गहरी डूब की लग जाये तो है नीचे ही जून का लिंक नीचे ही दे होगा जड़ा सुभे सुभे कनेक्ट करना साधे तीन से साधे चार हो सक tournaments नाहो सके तो साधे चार से साधे पांच से थोड़ा आदा घंटा और 1 घंटे बाद जो साधे चार वजे का पता लगाना मुश्किल नहीं है। यह भीतर का Кар्षण ही जाने बगेर बात बने की नहीं, जानना ही पड़ेगा। वो श्री उसकी हर अदा, हर बात, हर रूप सुंदर है, तो यहां आपने उनकी गुणों की व्याख्या करी, अब यहां देखो, सुपंडित है, भगवान शीर कृष्ण, अट्यदिक बुद्धिवान है, भारी रूप से सुंदरता है, व्याख्या है, बड़ा प्रतीभावान है, आप चालाक उनके सामने चपकी, चालाकी अफीकी पड़ जाती है, इतने चतुर हैं, डक्ष हैं, एक्सपर्ट हैं किसी चीज़ के अंदर, कृतक गे रहते हैं, कृतक गे रहते हैं, कोई उन पर उपकार करता है, तो उसको दिल में बसा लेते हैं उस बात को, आप भी दिड़ सं अन्य, काल और परिस्थितियों के कुशल निर्णायक हैं, तो एक एक बात अपने भीतर उतार लेने लायक है, जरा मार ही लेना डुपके, डुपके मार ही लेना, तो पीछे छूट ने जाना, चूक ने जाना, प्रिश्न ततों को जाने बगार भागनी जाना यहां से, मेरी अर्थ क्या है, तो उसको खूज करते करते, अर्थात अपने भीतर, अपने भीतर, अपनी अपूर्णता को उसकी पूर्णता में लीन कर देना, बेशक हम अधूरे हैं, तभी तो ये अधूरापन सबको अधूरापन जब पूरे में मिल जाएगा, तो पूरा हो जाएगा, हमारे शास्त्रों में सुदर लिखा हुआ है, ओम पुर्ण मिदह, पूर्ण मिदम, पुर्णा टी पुर्ण मुदच्चते, वो परमात्मा परिपूर्ण है, तो उसके बच्चे ही परिपूर्ण ही लेकिन obviously उसके अंदर गुन कम है गुन छोटा है वो size में लेकिन गुनों में quantity में फरक है quantity में quality में फरक नहीं है एक बूंद में और सागर में जो फरक है बस ऐसा ही हमारा परमात्मा का रिष्टा है इसको अच्छी से समझ लेना और उशी को अपने भीतर मेरे लिए पहले मेरी आत्मा इसको जानू तो परमात्मा को जानना मुश्किल नहीं वो अगला स्टैप है शुकर मनाएं ऐसे क्रिश शुन्यता दिखाई दे रही है खालीपन फील हो रहा है पूश्य कोई विचार नहीं कोई विकार नहीं अक्तां गहन अंदकार और यह होना ही मेरी एक्जिस्टेंस है यह मेरा आनन्द है कोई जरूरी नहीं कि मैं उधीरतन ख़ड़काउं गा करूंगा तभी आनन्द आए अच्छा है, बुरा नहीं है, बहुत सुन्दर है वो भी, करें तो बुरा नहीं है, लेकिन वो बाहरी बाहरी है, थोड़ा अंदर आना, थोड़ा भीतर उतरना, थोड़ा भीतर उतरना, तब जाके अंतर में एहसास हो पाएगा अपने होने का, शुरू शुरू में वो अच् बुद्ध अलग बात करते हैं, श्रीकृष्ण अलग बात करते हैं, अलग नहीं कर सकते हैं, सबी स्याने एक मत यही बात गुर्णाना देवजी माराजी भी करते हैं, यही जैन मुनी भी करते हैं, श्र्थंकर वही करते हैं, बात अलग नहीं करते हैं, उसी परंतत्व की बात करते हैं आपको एक पार समझज आ जाया जाए तो सब ihrer आपने आब आ जाती है तो इसलिए उसको नमंश्कार वह को नमंश्कारा है। तो सद्गुरु द्या करें थेंक यू वरिय मच परमाटमा तो तेंक यू वरिय मच गुरुदेव किर्पा करें आप सभी का हम सब का आत्मा का कल्यान हो जूम का लिंक आपको दिया जा रहा है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखो ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके पास है नहीं हो तो में भर दुबारा डाल देते हैं ये लिजे जूम का लिंक जो है शरी इस वीडियो के description में डाल देते हैं, तो आप इसको, राइट ये हमारा Zoom का session है, आप इस पे click करके वहाँ से भी आ सकते हैं, यहाँ से भी आ सकते हैं, । जैसा आप ठीक समझें, रुक्कि लगा लेना, राइट ये मैंने, यह लिंक डाल दिया है आप क्लिक करके सुबह जॉइन कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल है एकदम बेसिक वाला मैं उमीद करता हूं कि इसी तरह से हम सब क्रिशन जनमाश्टमी को मना पाएं हमारे भीतर भी ये क्रिशन तत्व उतर सके वैसा हम प्रयास करें अपने भीतर भीतर भी जागरती आए अभी आज इतना ही समय है धन्यवाद करते हैं प्रमात्माने जितना भी भीतर डुपती लगाई जरा उसका आनन्द लें और अब जो है हम एक बार थोड़ी दिर जूम पर अभी बैठेंगे क्योंकि यहां पर भजन भजन चलाए जा सकते हैं यूट्यूब उनको भजनों को बैन कर देता है क्योंकि वो कॉपिराइट होते हैं तो फिर गड़वड हो जाती है तो अभी जो जो लोग यूट्यूब प कोई कह रहा है शुनिता से डर लगता है रही डर कैसे लगता है भाई इसको डर लगने लगा शुनिता से काय को डर लगने लगा यह हमारा अभी का लिंक है अगर आपको जोईन करना है न तो अभी कर सकते हैं यह अभी का लिंक है इन पर आरेई अपि आपको आना है तो यहाँ आयें फिर बात करते से ह्जरा अंथा मोर्णुंिंग मैडिटेशन में जुरूर्ग ज्वाइन करें आपको अन्यध्यान कप्राप्ती होगी बहुत कल्यान होगा आप यहां आएंगे तो फिर आप आपको बताते हैं यहांपर आईए ताकि हम face to face बात कर सकें यह लिंक दिया हुआ है इस video को like करसबी बांने समाप्द करते हैं और हम यहांपर बात करते यूटीव पर मैं इसे फिनिश कर रहा हूं जूम पर जो लोग Down कर सकते हैं बोग कर लें अभी कि सभी कर लें जो लोग स कर सकते हैं सभी से निवेजन कि 와서 को में कहरा है कि ये एश्य का लगता है कि शुण्य में सब Holmes चिन गया हो चिनने के बाद ही आपको अंदर में आनंद कानुबव होगा आप आपको अदूरी बात पकड़ रहे हो भी आप अदूरी बात पकड़ रहे हो भी चिनना जो लग रहा है ना कि चीना जा रहा है वो चीनना वास्ता में मिलना है तो जरा गल्द फैमी में मत पढ़ करना तो डूब की लगा लेना तो अभी इस बात को यूट्यूब पर फिनिश करते हैं thank you very much सभी को शी कृष्ण जन्माष्ट में की बहुत-बहुत हार्दिक शुब कामना है सभी का कल्यान हो सभी के दिल में शी कृष्ण तत्व उबरे और हम सब कृष्ण होकर कृष्ण मई होकर ही इस धन्ती से जाएं ऐसी मेरी सब के निमित प्राठना है गुरुद्ध